नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की स्टूडेंट दोस्तों हम बात करने वाले हैं ceiling fan को लेकर। हमारे घर में जो ceiling fan लगा हुआ होता है उसकी जो वाइंडिंग किया हुआ स्टेटर होता है उसमें दो वाइंडिंग होता है, एक होता है रनिंग वाइंडिंग, एक होता है स्टार्टिंग वाइंडिंग। तो कई बार क्या होता है कि स्टार्टिंग वाली जो वाइंडिंग होती है वो काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाती है, जिसके कारण ceiling fan की स्पीड है वो कम हो जाती है। तो स्टार्टिंग वाइंडिंग है वो ज़्यादा हीट क्यों होती है, वही आपको मैं आज इस video में बताने वाला हूँ। तो मेरे पास में यहाँ पर एक ceiling fan है और इसमें जो स्टेटर लगा हुआ है इसमें दो वाइंडिंग आप देख सकते हैं, एक ये वाली वाइंडिंग है वो रनिंग है और ये वाली स्टार्टिंग है। तो स्टार्टिंग वाली वायरिंग वाइंडिंग है वो काफ़ी ज़्यादा आपको हिट नज़र आती होगी। तो इसमें ज़्यादा हिट क्यों हुआ वो आपको मैं बता देता हूँ। देखिए, कुछ लोग क्या करते हैं कि दो पॉइंट पचास का condenser जो लगा हुआ होता है उसे हटाकर तीन पॉइंट पंद्रह का condenser लगा देते हैं। तीन पॉइंट पंद्रह का condenser लगाते ही क्या होता है, स्टार्टिंग वाइंडिंग में टर्न कम होते हैं, जिसके कारण वोल्टेज ज़्यादा हो जाते हैं और धीरे धीरे वाइंडिंग वो जलना शुरू हो जाती है। काफ़ी ज़्यादा हीट होने के कारण फिर स्पीड कम हो जाती है। कुछ दिन तो स्पीड में चलता है फैन, फिर धीरे धीरे उसकी स्पीड है वो डाउन हो जाती है। तो ऐसी गलती हमें बिल्कुल भी नहीं करनी है। हमें दो पॉइंट पचास से ऊपर ceiling fan में condenser नहीं लगाना चाहिए। अगर दो पॉइंट पचास से ऊपर हम condenser लगाते हैं तो कुछ ही दिनों में स्टार्टिंग वाइंडिंग है वो जल जाएगी और ceiling fan की स्पीड है वो कम हो जाएगी। हो सकता है पूरा ceiling fan भी जल जाए। तो ऐसी गलती हमको नहीं करनी है। कंपनी है वो कंपनी का जो फैन होता है ceiling fan, उसमें दो पॉइंट पच्चीस का condenser लगाती हैं तो हम दो पॉइंट पचास तक लगा सकते हैं। अगर तीन पॉइंट पंद्रह का हम condenser लगाते हैं तो स्टार्टिंग जो वाइंडिंग होती है वो जल जलेगी जलेगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये छोटी सी जानकारी पसंद आएगी। पसंद आए तो प्लीज़ इस video को लाइक कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए नमस्कार।